इस वीडियो में देखते हैं कैसे रिदम और वेरानिका खेलते खेलते लिमिट क्रॉस कर देते हैं और मस्ती में नुक्सान कर लेते हैं आईए चलिए देखते हैं तरक महता का उल्टा टश्मा ए विरानिका टपको तो आक्टिंग मैंने सिखाई थी यह बात कर यहां जब मैं तेरे जितनी थी मतलब बहुत चोटी सी तब मेरी क्लास में था वो रिक्वेस्ट करता वाया ए रिदम तेरा तो यूट्यब चैनल प्लीज में को आक्टिंग सिख प्लीज तो यह बादेती हो और फिर ऐसे मैंने सिखाई थी तब अधिक तो लेती है अरे बच्चु स्केल होती है स्केल पच्पच्पचर्श कारनी पड़ती है एजम वेरोनिका मैं चड़ा अंकल के यहां लैपटॉप लेने जा रहा हूं आप लोग ठीक से रहना ओके हा अब तो हमेशा से ठीक से रहता है अब क्या करें क्या करें क्या करें क्या क्रीं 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 क्य अब क्या करेंगे अच्छा जूटे मैंने नहीं किराई तूने किराई इतने उपार थेखने के जरुड़े तो फिर आपने कैच क्यों नहीं किया अच्छा रुख जाओ भी बताती है वेरानिका अच्छा ये बारे तेरो को अभी दीदी अभी जल्दी से समेटे पड़ेगा पापा के मारें ने बहुत जूर की हाँ वो बहुत डाटेंगे भी हुआ आज तो बहुत तक गहे है चलो बचो तो मारे एग्जाम शुरू होने वाले है ना जो बुक्स लेकर हो जाओ लेकर आओ जल्ली बुक्स लेकर आओ लोग सो अपनी ड्राइंग बुक्स जो स्रेधा हम अपनी मैच्स बुक निकालो जल्ली यह क्या पॉपी सारी फटीवी कैसे है पेज़िस कहां पर है और तुम्हारी बुक में यह सारे पेज़िस कहां पर है वेरॉनिका तुम बताओ कहां गजारे पेज़िस पापा उस दिन जब आप चड़ा साब से मिलने गए थे तब दीदी के वज़े से पूरी बॉल नीचे चली गई दीदी ने फाड़ी है मानने पेज़िस पाड़ी है उसके बाद हमारी लड़ाई रहती है और इसने पेज़िस पाड़े थे है सारे बच्चे आगे निकल जाएंगे और आप फेल हो जाओंगे सारी पापा सारी पापा सारी से क्या होता एक बारी जो गल्ती होगे वो तो गल्ती होगे न आप आप उसको रिवर्ट तो नहीं कर सकते कुछ तो करो कुछ तो करो ठीक है मैं बुक से पढ़ाओंगा और और बस्तों से हम लोग नोट से ले लेंगे लेकिन हमेशा याद रखना कि मस्ती हमेशा लिमिट में करनी चाहिए ओके तो इस बार हमने सीखा कि हमें मस्ती करनी चाहिए लेकिन एक लिमिट में तो फ्रेंश आपको अमारी वीडियो अच्छी लगी होगी तो जल्दी से इसे लाइप शेयर और अब सब्सक्राइब तो फ्रेंश वीडियो ना लाइट वीडियो